Hello guys, my name is Ashish और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऑप्शंस में Sideways market के अंदर ट्रेड कर सकते हो। Sideways market के अंदर यहाँ पे बहुत लोग लॉस कर देते हैं just because of premium decay, क्योंकि होता क्या है Sideways market के अंदर अगर मार्केट मूवमेंट नहीं देता है तो अगर आप कोई ऑप्शंस बाय करते हो तो उसकी प्रीमियम यहाँ पे टूटना स्टार्ट हो जाती है, जिसके कारण आप यहाँ पे लॉसेस कर देते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये Sideways market के अंदर आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। तो वीडियो को पूरा एंड तक के देखना और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना गाइस। चलिए यहाँ से वीडियो शुरू करते हैं। अब मान लेते हैं कि मार्केट ने यहाँ पे एक जोन बना दिया है, ठीक है। अभी यहाँ पे इसको एग्जाम्पल के में समझते हैं। चलो अब देखो यहाँ पे लाइव मार्केट आप लोगों के यहाँ पे सामने शुरू है। अगर आप देखोगे तो मार्केट इसी जोन के अंदर अभी यहाँ पे मौजूद है, इसी जोन के अंदर यहाँ पे। अगर यहाँ से अप जाता है तो आप यहाँ पे बाय कर सकते हो अगर आप एक ऑप्शन बायर हो। और अगर यहाँ से अगर ब्रेकडाउन आती है, मानो कैंडल सॉरी <coughs> अगर कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो आप यहाँ पे पुट साइड में जा सकते हो। ये हमारा प्लान रहेगा। लेकिन अगर मान लो ये लेवल्स ब्रेक होती ही नहीं है, फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ मान लो तीन चार घंटे, तो हम क्या करेंगे, तो हमें यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग करनी होगी। हमें क्या करनी पड़ेगी यहाँ पे, हमें यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग करनी होगी और हमें यहाँ पे Sideways market की स्ट्रेटजी अप्लाई करनी पड़ेगी, जिसे हम कहते हैं स्ट्रेडल। दो स्ट्रेटजी होती है यहाँ पे, उसके अलावा fix loss fix profit strategy भी होती है। अगर ये सारे स्ट्रेटजी के ऊपर वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स के अंदर लिख देना पार्ट टू, तो मैं इसका सेकंड पार्ट भी लेके आऊंगा। आज की वीडियो में मैं आपको स्ट्रेडल बताऊंगा। <coughs> सॉरी, अब स्ट्रेडल में क्या होता है कि हम स्ट्रेडल के अंदर ये चीज करते हैं कि ये जो बॉक्स है, ये जो आपकी एक रेंज है, इसके बीच की जो एक स्ट्राइक प्राइस है, इसके बीच की कौन सी स्ट्राइक प्राइस होगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल 18,350 की, ठीक है, 18,350 की। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 18,350 का कॉल, ठीक है, 18,350 का कॉल एंड 18,350 की पुट यहां पे हम शॉर्ट कर देंगे। हम क्या कर देंगे यहाँ पे, हम इन दोनों को शॉर्ट कर देंगे। लेकिन सिर्फ इतना याद रखना, अगर आप ऊपर वाली चीज मतलब कि कॉल अगर एक लॉट शॉर्ट करते हो तो आपको पुट भी एक लॉट ही शॉर्ट करना पड़ेगा। दोनों की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। ऐसा मत कर देना कि कॉल की 50 को मतलब कि दो लॉट शॉर्ट कर दिए और पुट की आप सिर्फ एक लॉट ही शॉर्ट कर रहे हो, तो आपकी ये पोजीशन प्रॉपर नहीं बनेगी। अब इसके अंदर हमारा बेनिफिट क्या हुआ, ठीक है, अब इसके अंदर हमारा बेनिफिट क्या हुआ, इसके अंदर हमारा ये बेनिफिट हुआ कि आपको ऐसा लग रहा है, देखो सिंपल बताता हूं मैं आपको, आपको ऐसा लग रहा है कि मार्केट इसी रेंज में रहेगा थोड़ी देर तक के, हाँ मानो उसके बाद में ब्रेकआउट भी आ सकता है, ठीक है, मानो उसके बाद में थोड़ी बाद थोड़ी देर बाद में ब्रेकआउट भी आ सकता है, लेकिन अभी इसी रेंज के अंदर रहेगा आपका निफ्टी फिफ्टी। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, जो स्ट्राइक प्राइस चल रही होती है एट द मनी, याद रखना एट द मनी, हम 18,350 की कॉल शॉर्ट कर देंगे, उसी के साथ में हम 18,350 की भी पुट शॉर्ट कर देंगे। अब ये दोनों शॉर्ट करने के बाद हमारा व्यू क्या हो गया, अगर मार्केट ऊपर जाता है, ठीक है, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपकी जो कॉल है ये आपको लॉस देगी, आप, आपकी जो कॉल है वो आपको यहाँ पे लॉस देगी, लेकिन आपकी जो पुट है वो आपको यहाँ पे प्रॉफिट देगी। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका जो अकाउंट है मे भी छोटा मोटा एसएल के, सॉरी छोटा मोटा लॉस दिखा रहा होगा, या कॉस्ट टू कॉस्ट शो कर रहा होगा, या छोटा मोटा यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहा होगा। फिर मार्केट एक बार ऊपर जाने के बाद ये रेसिस्टेंस से फेस करके वापस से नीचे आता है, वापस से नीचे आता है। तो इसके अंदर क्या हुआ कि ये जो कॉल है इसकी प्रीमियम यहाँ पे टूट चुकी है, इसकी प्रीमियम यहाँ पे टूटेगी, और जितना मार्केट ये यहाँ से साइडवेज करेगा उतना ही यहाँ पे आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है, उतना ही आपको प्रॉफिट होगा। अब ये चीज के लिए जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, ये जो आपके सामने टर्मिनल ओपन है, ये dhan का टर्मिनल यहाँ पे ओपन है, और ये ट्रेड आपको दोनों एक साथ बनानी पड़ती है। तो मैं अभी आपको बताऊंगा कि कैसे आप dhan द्वारा बास्केट में एक साथ यहाँ पे ट्रेड बना सकते हैं, जिसके लिए आपको यहाँ पे अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, वहां से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो गाइस। अब ये चीज हम क्यों बना रहे हैं, बिकॉज जितना मार्केट साइडवेज जाते रहेगा यहाँ पे, उतना हमें यहाँ पे प्रीमियम टूटेगी, मतलब हमारी जो ऑप्शंस की प्रीमियम है उसकी प्रीमियम घटते रहेगी, तो हमें यहाँ पे प्रॉफिट शो होगा। लेकिन फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि अगर मार्केट साइडवेज नहीं जाता है, जैसे कि आप तो ये अज्यूम कर रहे हो ना कि मार्केट यहां से साइडवेज हो सकता है, लेकिन मे बी वो दो घंटे साइडवेज हो जाए, तीन घंटे साइडवेज हो जाए, या मानो कभी-कभी चार घंटे भी साइडवेज हो जाए, तो आपको यहाँ पे ब्रेकआउट में कैसे मैनेज करना है मैं ये भी आपको बता देता हूं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, ओपन होते बराबर आपने ये वाले लेवल पे कहीं पे एक स्ट्रेडल पोजीशन क्रिएट कर ली। स्ट्रेडल पोजीशन क्रिएट करने के बाद मार्केट एक बार ऊपर गया, एक बार नीचे आया, एक बार फिर से ऊपर गया। अभी आपका जो पीएनएल है एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं हजार रुपए का आपका पीएनएल यहाँ पे शो शुरू है, राइट। लेकिन यहां से मार्केट अब जा रहा है, अप जा रहा है, और ये जो रेसिस्टेंस है ये अभी ब्रेक कर दिया, तो मे भी आपका जो ये पीएनएल है यहां से थोड़ा बहुत माइनस आ जाएगा, आपको चार सौ रुपए शो कर रहा होगा या मानो तीन सौ रुपए यहाँ पे शो कर रहा होगा। तो ये टाइम पे क्या करना है, ठीक है, या तो आप अपना ट्रेड है जो यहाँ पे एग्जिट कर सकते हो, या सेकंड चीज यहाँ पे आप थोड़ा सा दिमाग लगा के अपनी ट्रेड को मैनेज कर सकते हो। क्या हिसाब से मैनेज कर सकते हो कि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अभी ये कॉल यहां से आ सकता है, ठीक है, कॉल यहां से आ सकता है, मतलब कि अपसाइड मार्केट जा सकता है क्योंकि ब्रेकआउट हो चुकी है। तो आप क्या करो, यहाँ पे आपकी जो कॉल है, आपकी जो कॉल है उसे यहाँ पे एग्जिट कर दो, और जो पुट है आप उसे यहाँ पे आराम से होल्ड कर सकते हो। क्यों? क्योंकि पुट जो आपकी शॉर्ट की हुई है वो तो आपकी बुलिश ट्रेड ही बन जाएगी ना, समझ रहे हो आप मेरी बात। और मार्केट अगर यहां से अपर साइड जाएगा तो आपकी जो पुट की ट्रेड है, मतलब आपने जो पुट शॉर्ट की हुई है वो आपको यहाँ पे प्रॉफिट शो करेगी।
आपको सी वाली पोजीशन काट देनी है अगर मार्केट अपसाइड ब्रेकआउट दे देता है तो। इसी के साथ में हम इसका उल्टा करेंगे, अगर मार्केट यहाँ से जाता है जाता है जाता है और यहाँ से डाउन साइड में फॉल ब्रेकआउट दे देता है, तो आप सिंपल एक चीज कर सकते हो यहाँ पे कि आपने अपनी पोजीशन में से पुट एग्जिट कर दी और कॉल को यहाँ पे होल्ड कर लिया, बिकॉज कॉल जो शॉर्ट की हुई है आपने वो आपकी बियरिश ही ट्रेड है और जैसे ही मार्केट यहाँ से डाउन आएगा तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट होना स्टार्ट होगा। लेकिन फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मान लेते हैं कि ब्रेकडाउन होने के बाद मार्केट वापस से ऊपर चले जाता है। ध्यान से सुनो मेरी बात, ब्रेकडाउन दिया आपको, यहाँ पे ब्रेकडाउन शो किया और आपने यहाँ पे पुट एग्जिट कर दी, सेम अप्लाई होगा यहाँ पे कॉल साइड में भी। लेकिन ब्रेकडाउन होने के बाद में दूसरी कैंडल रेड बनी, उसके बाद में मार्केट आ गया और वापस से इसी के अंदर आ गया। तो यहाँ पे आप एक और चीज कर सकते हो, जो चीज आपने शॉर्ट एग्जिट की थी, मतलब सॉरी जो चीज आपने एग्जिट की थी पुट, उसको आप वापस से ऐड कर सकते हो और आप वापस से यहाँ पे अपनी स्ट्रेडल को कंटिन्यू कर सकते हो। इसे कहते हैं कि कैसे आप अपनी ट्रेड को मैनेज कर सकते हो, राइट। अब ये चीज के लिए आपको या तो सिंपल आप डायरेक्टली बना सकते हो, या तो पहली कॉल शॉर्ट मार दो फिर उसके बाद में दूसरी पुट शॉर्ट मार दो। लेकिन आपको एक साथ में अगर ट्रेड बनाना है तो dhan आपको देता है यहाँ पे बास्केट ऑर्डर का सिस्टम, ठीक है। यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं ये बास्केट ओपन कर लेता हूं, मुझे यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है निफ्टी 18,350। लेकिन याद रखना आ, सेलिंग के अंदर हमको यहाँ पे पैसे ज्यादा लगते हैं, लेकिन बास्केट की मदद से आपको यहाँ पे मार्जिन मिलेगी थोड़ी बहुत। मैं आपको बताता हूँ कैसे मिलती है। जैसे कि मैं यहाँ पे जाता हूँ और आपका यहाँ पे व्यू है कि मैं एक आ, दो लॉट यहाँ पे शॉर्ट करना चाहता हूँ, तो आपने हंड्रेड क्वांटिटी यहाँ पे ऐड कर दी। आपको सेल करना है, मार्केट में अगर लगाना लगाना चाहते हो तो आप मार्केट में भी ऑर्डर लगा सकते हो, अदरवाइज आपको लिमिट पे लगाना है तो लिमिट पे भी लगा सकते हो, वो आपकी इच्छा। यहाँ पे ऐड टू बास्केट कर देते हैं। ऐड टू बास्केट करने के बाद में यहाँ पे देखो कि आपको फाइनल मार्जिन लग रहा है दो लाख रुपए का, लेकिन इसी के साथ में हम दूसरा ऑप्शंस ऐड करेंगे जिसका नाम है हमारा 18,350 का कॉल। यहाँ पे हम आएंगे और 18,350 का कॉल ऐड कर लेंगे। याद रखना क्वांटिटी पे मैटर करना, मतलब ध्यान देना, सौ क्वांटिटी सेम क्वांटिटी आपको सेल करनी है और यहाँ पे हम बाय ऑर्डर भी लगा सकते हैं। ऐड टू बास्केट किया, ऐड टू बास्केट करते बराबर देखो यहाँ पे ओवरऑल मार्जिन लग रही है आपको चार लाख रुपए, लेकिन आपका जो काम होगा वो होगा दो लाख चालीस हजार में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लो आपके पास में इतना भी पैसे नहीं है, एक एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं कि आपके पास में दो लाख रुपए, चालीस लाख रुपए ज्यादा पड़ रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पे एक out of the money call buy कर लेते हैं हम। Out of the money call क्या करेंगे हम, अठारह हजार सात सौ का कॉल बाय कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूं मैं निफ्टी अठारह हजार सात सौ, अठारह हजार सात सौ, ठीक है। कॉल गए और यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर देना सौ क्वांटिटी, और पुट साइड में भी सेव करना, इसको बाय करना है, इसको सेल नहीं करना है, ठीक है। और सेम चीज हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे अठारह हजार का पुट, ओके। तो मैं यहाँ पे क्या निफ्टी में लिखा अठारह हजार पुट। अठारह हजार पुट लिखते बराबर जो पहला आएगा, जो एक्सपायरी रहेंगी करंट एक्सपायरी, उसकी मुझे बाय कर लेनी है। Same quantity add to basket कर लेना। एड टू बास्केट करते बराबर यहाँ पे आपका काम देखो, फाइनल मार्जिन एक लाख पांच हजार सात सौ पचासी रुपए में आपका यहाँ पे काम हो जाएगा। ये बेनिफिट होता है यहाँ पे बास्केट का। अब बास्केट का मतलब क्या हुआ कि आप एक साथ इसको यहाँ से एग्जीक्यूट कर सकते हो, एक साथ यहाँ से एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब ये चीज हो गई यहाँ पे कि आपको एग्जीक्यूट कर, कैसे करना है ये मैंने आपको बता दिया। सेकंड चीज, ये चीज आपको कब कब बनानी है, ठीक है, ये चीज आपको कब कब बनानी है। आप ये चीज यहाँ पे वेनसडे के दिन बना सकते हो, ये चीज आप यहाँ पे थर्सडे के दिन बना सकते हो, और ये चीज आप यहाँ पे ट्यूसडे के दिन बना सकते हो। ऐसा नहीं है कि फ्राइडे मंडे को यहाँ पे बनता नहीं है, लेकिन फ्राइडे के दिन क्या होता है कि प्रीमियम थोड़ा सा कम मिलता है, तो अगर आपके लॉट साइज कम रहेंगे तो मे बी आपको प्रॉफिट थोड़ा सा यहाँ पे कम शो होगा। अगर आपका पास में फंड है, अगर आपके पास में फंड है और अगर आप लॉट साइज इंक्रीज कर सकते हो, देन यू कैन गो, आप यहाँ पे फ्राइडे मंडे के दिन भी बना सकते हो। सेकंड चीज, जब भी आपको ऐसा लगे कि मार्केट एक रेंज के अंदर है, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्केट क्या हुआ, एक रेंज के अंदर फंसा हुआ था मार्केट, उसी रेंज के अंदर देखो यहाँ कहीं पे ओपनिंग दी थी, ओपनिंग देते पर मार्केट उसी रेंज के अंदर पड़ा था, तो आप यहाँ पे अपनी एक स्ट्रेडल पोजीशन क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो प्रीवियस डे हमें दिख रहा था कि मार्केट ने एक रेंज क्रिएट कर दी है, तो मार्केट अगर उसी रेंज के अंदर रहता है तो आप यहाँ पे स्ट्रेडल पोजीशन क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक लंबा खासा फॉल आया था, अब ये फॉल के अंदर हमारे पास में रेंज नहीं है, हमारे पास में रेंज नहीं है, तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा कि मार्केट एक बार रेंज बना दे, then after that you can go for straddle. Straddle बनाओगे तो आप Sideways market के अंदर अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। तो ये एक पहली स्ट्रेटजी है। इसके बाद में fix loss fix profit strategy भी निकलती है Sideways market के अंदर, वो आपकी ट्रेंडी मार्केट के अंदर भी काम करेगी। तो अगर उसके ऊपर वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स के अंदर पार्ट टू लिख देना, तो मैं वीडियो लेके आऊंगा। एंड आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आप भी अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो dhan में, तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, वहां से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइज। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.